हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए class 9 की मैथ से चैप्टर नंबर 2 पॉलिनोमियल से एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। इस वीडियो में मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा, आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। मैंने पॉलिनोमियल चैप्टर की बहुत सारी वीडियोज बना रखी है, अगर आप वीडियोज को देखना चाहते हैं तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर के वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। Factorise eight x cube plus y cube plus twenty seven z cube minus eighteen x y z. तो ये हमारे पास क्वेश्चन है, इसको हमें factorise करना है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं आपको आइडेंटिटी नंबर 8 के बारे में बताना चाहूंगा। तो आइडेंटिटी नंबर 8 ये कहता है, आइडेंटिटी नंबर 8, ओके, आइडेंटिटी नंबर 8 ये कहता है x cube plus y cube plus z cube minus three x y z is equal to x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. तो ये हमारे पास एक फार्मूला होता है, ये आइडेंटिटी होती है जिसका यहाँ पर हम यूज करेंगे। लेकिन ध्यान रखना, चूंकि क्वेश्चन एक्स वाई के टर्म में दिया है तो मैं यहाँ एक्स वाई जेड के प्लेस पर ए बी सी का इस्तेमाल करूंगा। ठीक है, ये फार्मूला आप चाहो तो राइट कर लो, अगर आपको आता है तो लिखने की जरूरत नहीं है। सॉल्यूशन वी हैव, देखो हमें क्वेश्चन में दिया गया है eight x cube plus y cube plus twenty seven z cube minus eighteen x y z. Okay, सबसे पहले देखो यहाँ पर एक्स क्यूब है, मतलब ये पूरा टर्म जो है वो क्यूब है, तो मैं इसका सबसे पहले क्यूब रूट लूंगा। तो पहले हम नंबर का क्यूब रूट लेते हैं। नंबर यहाँ पर 8 है, 8 का क्यूब रूट 2, एक्स क्यूब का क्यूब रूट एक्स, ठीक है, तो ये हो गया टू एक्स का होल क्यूब। इसी प्रकार से वाई क्यूब का क्यूब रूट लेंगे तो ये हो जाएगा वाई, 27 का क्यूब रूट 3 और जेड क्यूब का जेड, तो ये हो गया three z whole cube minus. देखो फार्मूले में क्या था, फार्मूले में था थ्री एक्स वाई, ठीक, तो एक्स यहाँ पर जब फार्मूले में है तो इसको हम यहाँ पे 3 राइट कर देंगे। बाकी नंबर्स क्या होंगे वो यहाँ से डिसाइड करेंगे। जैसे हमारा पहला टर्म है तो यहाँ पे लिख देंगे टू एक्स, ये हमारा दूसरा टर्म है तो यहाँ पे लिख देंगे y, ठीक। ये हमारा तीसरा टर्म है तो यहाँ पे लिख देंगे थ्री जेड। आप ध्यान देना ये ब्रैकेट का मतलब इंटू ही होता है, मतलब इनके बीच में कौन सा साइन है, इंटू है, और वो लिखने की जरूरत नहीं होती है। अब यहाँ से हम ये कोशिश करेंगे जानने का कि ए की वैल्यू कौन सा होगा, बी का कौन सा होगा, सी का कौन सा होगा। तो देखो ये हो जाएगा हमारा ए की वैल्यू, बी की वैल्यू और सी की वैल्यू। मीन्स थोड़ा सा हम रफ कर लेते हैं, यहाँ पे लिखेंगे a is equal to two x, b is equal to y, c is equal to three z. एक बार अगर आप ए बी सी को पहचान गए तो आपका काम आसान हो जाएगा। कैसे मैं बताता हूं, देखो बाय यूजिंग आइडेंटिटी 8 वी हैव, वैसे तो आप आइडेंटिटी 8 लिख सकते हो या फार्मूला लिख सकते हो, मैं दोनों लिख रहा हूं, ठीक है। तो आइडेंटिटी 8 ये है a cube plus b cube plus c cube minus three a b c is equal to a plus b plus c big bracket open a square plus b square plus c square minus a b minus b c और माइनस सी ए। ओके, ये हमारा फार्मूला होता है। इन वैल्यूज को इस फार्मूले पे रख देंगे। इधर का तो हमने यहाँ पे दिया ही हुआ है, इधर वाला हमें रखना है। तो देखो क्या आएगा वो देखो, देखो ए की वैल्यू आपको पता ही है, बी की भी वैल्यू पता है और सी की भी वैल्यू पता है। वैल्यू रख देंगे, क्या करेंगे, वैल्यू पुट कर देंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा two x plus y plus three z, two x का whole square plus y whole square plus three z whole square minus, अब देखो ए की वैल्यू टू एक्स, अब इसको ब्रैकेट में रखेंगे क्योंकि इनटू कराना है, b की value y minus B C, B की वैल्यू हो गया y और c की वैल्यू हो गया थ्री जेड माइनस c की वैल्यू हो गया थ्री जेड, ए की वैल्यू हो गया टू एक्स। ओके, अब इनको बस सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर हो जाएगा। देखो कैसे, टू एक्स तो टू एक्स ही रहेगा, वाई वाई ही रहेगा और थ्री जेड थ्री जेड ही रहेगा, यानी पहला ब्रैकेट ऐसे ही रहेगा। यहाँ पे देखो टू का स्क्वायर फोर, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर, तो ये हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर प्लस ये वाई स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, थ्री का स्क्वायर नाइन और जेड का square z square minus two into one two हो जाएगा, x into y x y हो जाएगा, ये थ्री इंटू वन थ्री हो जाएगा, y into z y z हो जाएगा, माइनस देखो थ्री टू जा कितना होगा सिक्स, Z into x Z x हो जाएगा। लेकिन जब हम आंसर लिखते हैं तो उसको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में राइट करते हैं। अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ये x पहले आता है, z बाद में आता है, तो ये यहाँ चला जाएगा और ये यहाँ चला जाएगा, तो ये हो जाएगा एक्स जेड। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अब देखो, अगर आपको ये फार्मूला लिखने में प्रॉब्लम होती है तो आप यहाँ पर आइडेंटिटी नंबर एट राइट कर सकते हैं, ठीक है, दोनों में से कोई एक राइट कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको राइट डाउन कर सकते हैं या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।